अस्त्राम अलेकुम गाइज मेरा नाम साथ अली है और फ्री लांस पाकिस्तान के प्लाइटफॉर्म में आप सब लोगों का वेलकम हैं आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि हम फाइवर के ओपर ऐसी कौन-कौन सी सर्विसिस है या ऐसी कौन-कौन सी केटेगरीज हैं जिनके उपर हम काम करके अर्णिंग कर सकते हैं हमारे फेस्बुक के पेश के इन बॉक्स में बहुत से लोगों की मेसीजिज आ रहे था कि वह इस चीज में कंफ्यूज हैं और उनको यह समझ नहीं आ रहा कि वह फाइवर के ओपर कौन-कौन सी सर्विसिस प्रवाइड कर सकते हैं सबसे पहले मैं आपनी फाइवर के पर दौ तरह की ना हि मैं तरह कर सकते हैं सबसे पहले अर्ट के अर्ड आया है ताप आँम पर की नीचे आप देखंगे यहां पर कुछ sentir नहीं और उसके अंदर उनकी सब-kaटटेगरी भी हैं तो हम स्टार्ट करते हैं ग्राफिक एंड डिजाइन के साथ, ग्राफिक एंड डिजाइन जो है वो एक टेक्निकल फील्ड है, इसके अंदर आपके पास केल आना लाजमी है, अब इसके अदर आप देखें सब कैटेगरीज है, लोकल डिजाइन, बिजिनस कार्ट, स्टेशनर अब इसमें बेताशा केटेगरीज हैं, टीशेट डिजाइनिंग की है, 3D, 2D मॉडल है, फोटोशॉप की एडिटिंग है, अब यह सारी जो हैं वो एक टेक्निकल फील है, इन मेंसे अगर आपने किसी केटेगरी पे काम करना है, तो उसके लिए आपके पास फोटेशॉप और इलिस्टेटर का सकल होना जाजमी है, अगर आपके पास यह सकल है तो आप इस केटेगरी के ओपर इसे लिए काम कर सकते हैं, और इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है, उसके बाद आते हैं डिजिटल मार्केटिंग के ओपर, अब डिजिटल मार्केटिंग जो है, वो सोचल मीडिया मार्केटिंग हम Facebook, Twitter या Instagram पर कैसे मार्केटिंग कर सकते हैं SEO, Search Engine Optimization, Work Traffic, Content Marketing, Web Analytics, Local Listing, Domains Research यह सारी के सारी केटेगरी हैं अब डिजिटल मार्केटिंग के अंदर अब इसमें Resume and Cover Letter अगर आपकी English अच्छी है और आपकी Grammar अच्छी है और आप English अच्छा लेख सकते हैं तो इसके अदर आप अपनी Services प्रवाइट कर सकते हैं इसमें जो सबसे पहला है Resume and Cover Letter अगर आप CV आपको बनाना आती है और आपकी पास latest templates है और आपको पता है कि आपने CV कैसे बनानी है तो आप वह service भी यहां पर प्रवाइट कर सकते हैं उसके बाद ही जाता है Proof Reading and Editing, Translation Translation के दर आपको दो जबाने आती हैं दो languages आपको आती है एक English और एक आपको Arabic या घंडर जीर्मन या फ्रेश्य उसमें यह होगा कि client आपके पास आएगा वह या तो आपको English अर्टीकल करования आप आएगा और आपको कह तो इसलिए वो services buy करते हैं Fiverr पर इसमें आपको content लिखके देना होता है buyer को आपने आपकी English अची है उसमें grammar की mistakes नहीं होनी चाहिए punctuation ठीक होनी चाहिए spelling ठीक होने चाहिए तो अगर आप अच्छा लिख सकते हैं तो आप इसकी services भी provide कर सकते हैं उसके बाद हम चलते हैं video and animation के ओपर अब video and animation जो है यह technical field है इसके अंदर आपको उस पास skill होना चाहिए अब इसके अंदर यह होगा video की editing आप कर सकते हैं आप video का intro बना सकते हैं for example कोई भी आप YouTube पर video देखते हैं तो उसके start के अंदर जो channel का नाम आता है मुख्लिफ animation के साथ तो वो जो है Adobe Premiere Pro या जो है किसी भी video editing software के थ्रू होती है अगर आपको Adobe Premiere Pro आता है तो आप उसकी services भी यहां पर provide कर सकते हैं उससे बाद हम चलते हैं music and audio के ओपर अब यह भी इतरह से technical भी है और non-technical भी है अब non-technical इस तरह है कि for example अगर आपकी voice अच्छी है और आपका accent अच्छा है तो आप voice over के अंदर अपनी services provide कर सकते हैं इसमें यह होगा client आपको word की document के अंदर एक आपको content देदेगा आपको कहेगा आपने अपनी आवाज के अंदर इसको record करना है तो आपकी अगर आवाज अच्छी है और आपका English बोलने का अंदाज और accent अच्छा है तो आप यह service आप पर provide कर सकते हो उसके बाद यह mixing है mastering है जो music industry से related है लोग यह उन लोगों के लिए services है वो provide कर सकते है producer and composition है song writers है अगर आप गाने लिख सकते हैं तो आप उसकी services भी provide कर सकते हैं उसके बाद हम चलते हैं programming and tech की तरफ programming and tech जो है यह भी एक technical field है इसके नदर यह है कि अगर आप for example website आपको बनाना आती है या आपका इसमें interest है तो आप इसके काम कर सकते हैं इसके नदर wordpress की website होती है अगर आप वो बनाना चाहते है programming languages आती है for example HTML, CSS, PHP अगर आपको इनमेंसे कोई भी language आती है तो आप इसके उपर अपनी service provide कर सकते हैं और भी इसके नदर बहुत सी मुख्लिक categories है यह आप एक दफा देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपने किस तरफ जाना है उसके बाद आजाता है business अब business जो है वो एक non technical category है मेरे खिलात है इसके अंदर different sub categories है जैसे virtual assistant है market research, business plan, branding services अगर आप business man है और आपको पता है कि business कैसे करता है करना है और business की know how है तो आप इसके अंदर अपनी services provide कर सकते हैं आप इसको strategies बनाके देंगे कि आप यही अपनी strategy में डालें और इस तरह business को लेके चलें तो आपका business successful हो जाएगा अब carrier advice इसके अंदर है कि अगर आप उसको advise दे सकते हैं कि उसमें आगे क्या करना है तो इसमें आप देखनें कि यह बहुत सी non technical categories भी है कि अगर आप इसमें काम करना चाहें तो मेरा ख्यार है कि आप इनके ओपर भी काम करेंगे एक अच्छी handsome moment में earning कर सकते हैं रिलेशन्षिप advice है उसके नीचे health nutritionist and fitness health इंदर यह यह है कि आप डॉक्टर है और आपको पता है कि कौन सी medicine किस बिमारी के लिए यूज होती है और किस बिमारी का क्या इलाज है तो आप उसकी स्रेश्पी आप प्रोइज कर सकते हैं उसके वाज है nutritionist nutrition के अंदर जो है अगर आपने nutrition की डिगरी की हुई है इसमें यूँ होगा कि client आपके पास आएगा वो क्याएगा कि मेरा इतना weight है और मैं इसको कम करना चाहता हूँ तो आपने क्या करना होगा आपने उसको एक diet plan बना के देना होगा जिससे उसका weight कम हो जाए तो आप वो service भी यहापर दे सकते हैं उससे फिटनस है अगर आप bodybuilder है या जिम करते हैं और आपको सारी exercises का पता है तो आप उसके अंदर जो हैना अपनी service को वाइड कर सकते हैं इसमें यूँ होगा कि लोग आपके पास आ हैं जिनके लिए आपको आपस technical knowledge होना जुरूरी नहीं है अब प्रेंक्स एंड्स तरंट्स हैं इसके अंदर global future अगर तो आप इसमें जब देखिए कि तो आपको बहुत सी ऐसी केटेगरी मिलेंगी और बहुत से सवालों का जवाब मिल रहेगा कि आप के लिए कौन सी केट पर काम कर सकते हैं आई हो अपरों का अंदाजा हो क्या होगा कि आप कौन कोंसी services fiber पर provide कर सकते हैं आप खुद भी इसके अपर research कीजिएगा ताकि आपको और जादा अच्छे से समझ आ जाजाए तो आज की वीडियो के लिए इतना ही इंशाला नेक्स वीडियो में आपसे में मुलगा दोगी अपसे के लिए खुदा हाफिज